Hello, good morning friends, कैसे हैं आप सब? I hope you all are fit and fine. आप सब अच्छे और स्वस्थ होंगे। तो एडवांस इंग्लिश की प्रैक्टिस कर रहे हैं ना आप सब? तो आज के इस वीडियो में इसी कड़ी में हम सीखेंगे किसी को गुड लक कैसे विश करते हैं। आपका कोई मित्र, आपका कोई दोस्त कहीं कुछ करने जा रहा है, आप उसे कहना चाहते हैं गुड लक, शुभकामनाएं देना चाहते हैं, तो आप कह सकते हैं ऑल the best, जो हम अक्सर कहते आए हैं। लेकिन इसके अलावा भी और कई तरीके हैं जिनसे आप अपने मित्र को या अपने किसी पारिवारिक जन को या किसी भी अपने क्लोज फैमिली मेंबर को गुड लक विश कर सकते हैं, उसे अलग-अलग तरीकों से अपनी शुभकामनाएं दे सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं 15 different ways to wish good luck. तो आइए शुरू करते हैं। किसी का एग्ज़ाम है, उसमें वो अपीयर होने जा रहा है या फिर इंटरव्यू देने जा रहा है, तो आप क्या कह सकते हैं? आप कहते हैं बेस्ट ऑफ लक, बहुत बहुत शुभकामनाएं। फिर आप कह सकते हैं break a leg. Break a leg means भाग्य तुम्हारे साथ हो, यानी जितनी देर तुम एग्जामिनेशन में, जितनी देर आप उस इंटरव्यू में हैं, उतनी देर ईश्वर आपका साथ दे, लक आपके साथ रहे। तो आप कह सकते हैं go and break a leg. फिर blow them away. Blow them away मतलब आप जहां पर भी परफॉर्म करने जा रहे हैं वहां पर और जितने पार्टिसिपेंट्स हैं या जितने भी कंटेस्टेंट्स हैं, आप उनमें सबसे अच्छा करें। तो ये विश अगर आपको करनी है तो आप कहेंगे ब्लो देम अवे, बाकी सबको हटा दो, सबके आगे तुम्हारी परफॉर्मेंस सबसे अच्छी हो, तो आप कहेंगे ब्लो देम अवे। फिर आप कह सकते हैं you will do great, तुम बहुत अच्छा करोगे। सिंपली आप गुड लक भी कह सकते हैं, wishing you lots of luck, तुम्हें ढेर सारी शुभकामनाएं। Fingers crossed. Fingers crossed means hope for good luck, किसी को शुभकामनाएं देना। मुझे आशा है, मुझे उम्मीद है कि तुम ही सबसे अच्छा करोगे। तो वहां आप अगर ऐसा कहना चाहते हैं तो आप कह सकते हैं लेट्स क्रॉस आवर फिंगर्स और फिंगर्स क्रॉस्ड। आपने देखा होगा टीवी शोज में जब रिजल्ट अनाउंस होने वाला होता है तो वो क्या करते हैं टेंशन में, let's cross our fingers. Let's cross our fingers means hope for the luck. उम्मीद करते हैं, वो आशा करते हैं कि रिजल्ट उनके फेवर में आए, उन्होंने सबसे अच्छा किया हो।
फिर आप कह सकते हैं you are made for this, तुम तो इसके लिए ही बने हो, तो तुम्हें टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। इनडायरेक्टली आप ऑल द बेस्ट विश कर रहे हैं। आप कह सकते हैं everything will be all right, सब कुछ ठीक होगा, चिंता मत करो, मेरी शुभकामनाएं तुम्हारे साथ हैं, everything will be all right, सब कुछ ठीक होगा। किसी के साथ कुछ अच्छा नहीं हो रहा है, सब कुछ उसके विपरीत हो रहा है, उसकी सोच से उलट हो रहा है, तो आप उसे शुभकामना दे सकते हैं things will turn out fine, सब कुछ ठीक हो जाएगा, धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा, मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। फिर आप कह सकते हैं may the force with you, की सारी ताकत आपके साथ हो और आप अच्छा करें, आप जीत जाएं, ये मेरी शुभकामना है। तो आप ऐसा कह सकते हैं may the force with you. आप कह सकते हैं you will do great, तुम अच्छा करोगे, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम अच्छा परफॉर्म करोगे। फिर आप कह सकते हैं नॉक देम डेड। अगर आपको पता है कि वो बहुत अच्छा परफॉर्मर नहीं है, बहुत अच्छा नहीं कर सकता या वो नर्वस हो रहा है, तो आप उसे सांत्वना देने के लिए कह सकते हैं कि जितना हो सके उतना करो, यानी अपना बेस्ट करने की कोशिश करो। तो आप कह सकते हैं knock them dead. You are going to be amazing, तुम अद्भुत प्रदर्शन करोगे। तो ऐसी शुभकामना देने के लिए आप कह सकते हैं you are going to be amazing. आप कह सकते हैं गॉड स्पीड, ये आजकल की नौजवान पीढ़ी बहुत ज़्यादा यूज़ करती है गॉड स्पीड। मेरे कमेंट्स में भी मैंने ये वर्ड पढ़ा है, गॉड स्पीड मीन्स तुम उन्नति करो, तुम सफल हो। तो अगर किसी को ऐसा विश करना चाहते हैं तो एक वर्ड में आप बड़ी बात कह सकते हैं गॉड स्पीड। देन आप सिंपली भी कह सकते हैं wishing you all the best, तुम्हें ढेर सारी शुभकामनाएं। तो आज का ये वीडियो कैसा लगा? हमने सीखे 15 डिफरेंट वेज किसी को गुड लक विश करने के, शुभकामनाएं देने के। दोस्तों अगर आप अपनी इंग्लिश से सामने वाले को इम्प्रेस करना चाहते हैं तो आपको अपनी vocabulary बढ़ानी पड़ेगी, अपनी भाषा में ज़्यादा से ज़्यादा शब्दों का यूज़ करना पड़ेगा। एक वर्ड अगर आप हमेशा दोहराते रहेंगे तो आपका इम्प्रेशन डाउन हो जाएगा। तो अब किसी को गुड लक विश करना होगा तो आपके पास ये ढेर सारे ऑप्शंस हैं, जो उस सिचुएशन में सुटेबल हो वहां पर आप उस गुड लक विश को यूज कर सकते हैं। तो आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन को प्रेस कीजिए और मुझे विश करने के लिए प्लीज़ एक good luck wish comment section में ज़रूर लिखिए। और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिर मिलेंगे एक ऐसे ही छोटे से इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, have a good day.